नमस्कार, Haryana Focus देख रहे सभी दर्शकों का मैं राजविंद्र कौर स्वागत करती हूं। आप देख रहे हैं हरियाणा के खास समाचार। लगभग साढ़े नौ वर्षों से सबका साथ सबका विकास और हरियाणा एक हरियाणवी एक के मंत्र पर चलते हुए पूरे प्रदेश का एक सम्मान विकास सुनिश्चित करने की अपनी प्रतिबद्धता को दोहराते हुए मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल ने आज एक बार फिर हरियाणा वासियों को लगभग बयालीस सौ करोड़ रुपए की परियोजनाओं की मनोहर सौगात दी है। इनमें सभी बाईस जिलों में करीब तीन हजार छह सौ तेईस करोड़ रुपए से अधिक की छह सौ उनासी परियोजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास तथा लगभग छह सौ करोड़ रुपए के बजट के साथ हरियाणा अंत्योदय परिवार वाहन योजना का शुभारंभ भी शामिल है। आज की विकास परियोजनाओं में लगभग नौ सौ अठतीस करोड़ रुपए की तीन सौ बावन परियोजनाओं का उद्घाटन तथा छब्बीस सौ चौरासी करोड़ रुपए की दो सौ सतासी परियोजनाओं का शिलान्यास शामिल है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने जिला पंचकुला में आयोजित राज्य स्तरीय समारोह में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मुख्यतः बीस बड़ी परियोजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास किया। साथ ही अन्य सभी जिलों में आयोजित जिला स्तरीय समारोह में मंत्रीगण, सांसदों व विधायकों ने परियोजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास किया। उन्होंने कहा कि पिछले दस वर्षों में देश व प्रदेश में इंफ्रास्ट्रक्चर की जितनी नई परियोजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन हुआ है, उतना पहले कभी नहीं हुआ। पिछली सरकारों के दौरान जो शिलान्यास किए गए थे उन परियोजनाओं को भी हमारी सरकार ने उद्घाटन किया और आज भी जिन परियोजनाओं का शिलान्यास किया गया उनका उद्घाटन भी हम ही करेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि भारत की विकास दर से छह पॉइंट सात प्रतिशत है, जो पहले की सरकारों के दौरान केवल पाँच पॉइंट पाँच प्रतिशत थी। वहीं हरियाणा की विकास दर आठ प्रतिशत है, जो हरियाणा की प्रगति को दर्शाती है। मनोहर लाल ने कहा कि किसानों के संबंध में पंजाब के लोगों से भी हमारी बात होती रहती है और अभी हाल ही में कुछ लोगों के साथ हमारी चर्चा हुई और हमने उन्हें कहा कि कृषि क्षेत्र व किसानों के कल्याण के लिए जो कुछ हरियाणा सरकार ने किया है, आप लोग पंजाब सरकार से कहें कि केवल उतना ही कर दें। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार ने हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा की थी, जिसके तहत आज अधिकतर जिलों में मेडिकल कॉलेज बन गए हैं। शेष जिलों में कॉलेज के लिए जमीन की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है, वहां भी जल्द मेडिकल कॉलेज बनाए जाएंगे। उन्होंने कहा कि परिवार पहचान पत्र के माध्यम से पात्र नागरिकों को सरकारी योजनाओं व सेवाओं का लाभ उनके घर द्वार पर ही दिया जा रहा है। हमारी सरकार का ध्येय है कि सरकारी साधनों पर पहला हक गरीब का है, इसलिए हम फ्री में ना देकर लोगों को स्वावलंबी बनाने पर जोर दे रहे हैं ताकि वे आत्मनिर्भर बनकर अपना जीवन यापन करें। मुख्यमंत्री ने प्लेवे स्कूल पहल के तहत उनासठ मॉडल प्ले स्कूलों का उद्घाटन भी किया।
हरियाणा की प्रगति का एक विशेष दिन आज मैं कहूंगा कि इस कड़ी में आज जैसा बताया गया कि कुल मिलाकर छह सौ उनासी सिक्स सेवेंटी नाइन ऐसे ये प्रोजेक्ट हैं जिनका उद्घाटन और शिलान्यास आज हो रहा है। कुल लागत आज के इस कार्यक्रमों की, जो हरियाणा अंत्योदय परिवार परिवहन योजना या हैप्पी योजना को मिलाकर बयालीस सौ तेईस करोड़ रुपए की योजनाएं हैं जो जनता को समर्पित की जा रही हैं। आज का ये दिन और एक विशेषता, आज महाशिवरात्रि का दिन है और महाशिवरात्रि पर्व की भी आपको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। और एक विशेष महत्व का आज पूर्व दिन है और वो है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। कल आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है। हमारी बहनें, माताएं बड़ी संख्या में यहाँ बैठी हैं। विशेष तौर पर मैं उनको भी इस मंच के माध्यम से पूरे हरियाणा के अपनी माताओं बहनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई देता हूं। किसी भी देश या प्रदेश के विकास के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बड़ा रोल अदा करता है। पिछले दस वर्ष में पूरे देश में अथवा हरियाणा में इंफ्रास्ट्रक्चर की नई नई योजनाएं जो हमने शिलान्यास की, उनका उद्घाटन किया। ये भी हो सकता है कि कुछ शिलान्यास हमारी सरकार आने से पहले के हुए हो, उन्होंने तो शायद पत्थर लगा के छोड़ दिया होगा शिलान्यास का, लेकिन अंतोगत्वा हमने उनका भी सबका उद्घाटन किया। और एक नई बात, आज भी जिन प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास शिलान्यास हम कर रहे हैं, इसका उद्घाटन भी हमको ही करना है। पिछले दिनों में जनसंवाद के कार्यक्रम हुए और बाद में विकसित भारत जो संकल्प यात्रा, ये यात्रा शुरू हुई, देश भर के गांव में, शहरों में, अरवाड़ में सब जगह पहुंची। हरियाणा में भी लगभग साढ़े छह हजार कार्यक्रम हुए हैं। इन सब कार्यक्रमों में भी बहुत सी मांग, बहुत सी डिमांड्स ये आई हैं, उनको सबको हमने संकल्प संकल्पित कर लिया, संकल्पबद्ध कर लिया है। हजारों की संख्या में बहु योजनाएं भी हैं, गांव की गली से लेकर के और नेशनल हाईवे तक बड़ी बड़ी परियोजनाएं भी उसमें हैं। उन सब पर भी बहुत तीव्र गति से काम चल रहा है।
आचार संहिता लागू होने वाली है, तो आचार संहिता से पूर्व की जितनी हमारी तैयारी थी उनका तो आज शिलान्यास उद्घाटन सब कर दिया है। लेकिन तीन महीने, लगभग ढाई महीने अब लोकसभा के चुनाव के कारण से आचार संहिता लागू हो जाएगी। निश्चित रूप से जैसे ही चुनाव समाप्त होंगे, मई अंत में अथवा जून के प्रथम सप्ताह में फिर से एक कार्यक्रम इसी प्रकार का किया जाएगा। फिर से हजारों करोड़ रुपए की योजनाओं को जनता को समर्पित किया जाएगा। और ये कार्यक्रम कोई पहला कार्यक्रम नहीं हो रहा है। संयोग से जब कोविड का वर्ष आया था, उस कोविड के वर्ष ने हमको हर एक जो संकट होता है वो कुछ ना कुछ अवसर लेके आता है। हर चुनौती के सामने कोई एक अवसर उपलब्ध होता है। तो उस चुनौती में एक अवसर आया कि बहुत चीजें ऑनलाइन, वर्चुअल इस मोड पर हमने करनी करनी शुरू की थी। इससे पहले भी आठ कार्यक्रम हम वर्चुअल मोड पर कर चुके हैं उद्घाटन शिलान्यास के। आज ये नौवां कार्यक्रम है। दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस लगातार किए हैं। और उन सब कार्यक्रमों की भी अगर मैं कुल आंकड़ा बताता हूं तो सोलह सौ बारह प्रोजेक्ट इससे पहले हो चुके हैं, जिस पर सत्रह हजार दो सौ तीन करोड़ रुपए का खर्च पहले आया है। आज ये नौवां कार्यक्रम है। तो जब इस प्रकार की गति बनती है, उस गति के कारण से विकास होता है, विकास की दर आंकी जाती है। पिछले दस वर्षों का केंद्र सरकार में, यानी पूरे भारतवर्ष का जो विकास दर का आंकड़ा है वो पहले की सरकारों के समय से ज्यादा अच्छा बढ़िया है। पहले पांच परसेंट, साढ़े पांच परसेंट होता था, अब छह पॉइंट सात दशमलव विकास दर चल रही है पूरे देश की। और मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि देश भर की विकास दर तो छह दशमलव सात प्रतिशत है, हरियाणा की विकास दर आठ प्रतिशत है। हरियाणा का विकास बहुत एक, जिसको कहना चाहिए कि हमारी अच्छी गति, एक प्रसन्नता देने वाली गति हरियाणा की चल रही है। हम और प्रदेशों को भी देखते हैं, पास पड़ोस के चारों तरफ के जो प्रदेश हैं उन सब में हमको बहुत बड़े लाभ हमारी लोकेशनल एडवांटेज के भी हैं कि हम ऐसा एरिया है, क्षेत्र है, दिल्ली के तीन तरफ हम हैं। अंतर्राष्ट्रीय जगत के जो लोग हैं वो भी दिल्ली जब उतरते हैं तो सबसे पहले वो हरियाणा में आते हैं। क्योंकि अगर मैं एक वाक्य बोल के हमेशा बताता हूं, आज भी बता रहा हूं कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दिल्ली के ऊपर जब उतरते हैं तो उनको जब ध्यान में आता है सारा ज्योग्राफी, तो हरियाणा दिल्ली से भी ज्यादा नजदीक उनको महसूस होता है, तो इसलिए वो हरियाणा में पहले आते हैं, गुड़गांव में पहले पहुंचते हैं, दिल्ली बाद में पहुंचते हैं।
पंद्रह मिनट में गुरुग्राम में पहुंच जाते हैं और दिल्ली के किसी मध्य में पहुंचने के लिए भी उनको डेढ़ डेढ़ घंटा लगता है। तो बहुत बड़ी प्रगति हमारी उन शहरों की हो रही है दिल्ली एन सी आर एरिया में, चाहे वो गुरुग्राम हो, चाहे वो फरीदाबाद हो, चाहे झज्जर जिला हो, सोनीपत हो, पानीपत हो, रोहतक हो, रेवाड़ी हो। और उसी के बराबर अब पंचकुला, जैसे हमारे स्पीकर साहब बता रहे थे कि पंचकुला जिला की प्रगति उसी स्पीड से, उसी पेस से हो रही है, क्योंकि यहाँ भी हमारा जो एयरपोर्ट चंडीगढ़ का है वो साझा एयरपोर्ट है, चंडीगढ़ भी है, पंजाब भी है, हरियाणा भी, सब मिला के, लेकिन फिर भी उसका लाभ हमको भी बराबर उतना ही है। उसके कारण से पंचकुला की प्रगति भी हो रही है। और एक भविष्य की नई बात आज ही, वैसे तो सबको मालूम ही है, फिर भी मैं उसको दोहरा रहा हूं। अब जो एयरपोर्ट महाराजा अग्रसेन एयरपोर्ट हिसार में जो बनने जा रहा है, उसके कारण से हिसार और उसके आसपास के जिले, फिर उसमें हिसार है, जींद है, भिवानी है, फतेहाबाद है, सिरसा है, इन जिलों को भी उसी प्रकार की प्रगति के रास्ते देखेंगे जैसे दिल्ली के आसपास और चंडीगढ़ के आसपास दिख रहे हैं। हमारा प्रदेश बहुत बड़ा नहीं है, छोटा प्रदेश है। तो छोटे प्रदेश में इस प्रकार के एयरपोर्ट एक साथ साथ आठ आठ जिलों को भी अगर तीनों एयरपोर्ट कवर करते हैं तो पूरे हरियाणा की प्रगति एक समान है। प्रगति का ऐसा मैं नहीं कहता कि पिछली सरकारों ने बिल्कुल की नहीं होंगी, लेकिन जिस प्रकार के काम उस समय होते थे, एक रीजनल लेवल पर काम करके और अपने आप को इतनी तीसरी मान लेते थे, लेकिन हमने दो हज़ार चौदह में आते ही कहा था हरियाणा का एक समान विकास ये हमारा मोटो रहेगा, ये हमारा ध्येय रहेगा, उसमें किसी प्रकार की कोई दुविधा ये हम नहीं आने देंगे। तो मित्रों, भाइयों बहनों, इस प्रगति के कारण से समाज में खुशहाली ये भी लगातार देखने को मिल रही है। हम हरियाणा में बहुत ऐसे काम कर रहे हैं जिन कामों को हमारा केंद्रीय नेतृत्व उसको पहचान देता है, मोहर लगाता है। बहुत से प्रदेश उन योजनाओं को अपने प्रदेशों में लागू करने के लिए भी प्रयत्न कर रहे हैं। हरियाणा आर्थिक दृष्टि से हो या हमारे विकास की दृष्टि से हो या समाज की खुशहाली की दृष्टि से हो, हर दृष्टि से बहुत तेज गति से आगे बढ़ रहा है। हमारे जो आर्थिक जगत को जानने वाले लोग हैं, इकोनॉमिक्स को जो समझते हैं, पढ़ते हैं, हमने अभी विधानसभा में अपना बजट प्रस्तुत किया है। बजट के हमारे जो फिस्कल पैरामीटर्स हैं, जो उसके मापदंड होते हैं, उसके हिसाब से जाना जाता है कि किस प्रदेश की क्या स्थिति है। हमने जितने हमारे फिस्कल पैरामीटर्स हैं, चाहे वो पंद्रहवें वित्त आयोग ने उनका आकलन किया हो, चाहे नीति आयोग ने किया हो, चाहे रिजर्व बैंक के नाते से आंकड़े प्रस्तुत किए जाते हों, सब में हम अव्वल दर्जे पर हैं। हमारा जो ऋण की सीमा है, जिसको डेफिसिट कहते हैं, या ऋण की सीमा के नाते से जो हमारा जी एस डी पी का प्रतिशत पैरामीटर पहले तो पच्चीस परसेंट होता था, वो तीस परसेंट के आसपास उसको आंका यानी रखा गया है केंद्र की ओर से, हम उससे नीचे हैं, छब्बीस परसेंट सत्ताईस परसेंट पर है। और हमारा पड़ोस का प्रदेश पंजाब प्रदेश, अभी बजट उन्होंने प्रस्तुत किया है, तो मुझे आंकड़े हमारे वित्त सचिव बता रहे थे कि वहां सैंतालीस अड़तालीस परसेंट डेफिसिट हो गया उनका, उनके जी एस डी पी का सैंतालीस परसेंट कर्ज हो गया। तो कहाँ छब्बीस परसेंट, कहाँ सैंतालीस परसेंट। अगर सामान्य भाषा में मुझे बोलना हो ना आम आदमी को समझाने के लिए, आज जिसकी आर्थिक स्थिति अच्छी होती है, जिस भी व्यापारी की, जिस भी उद्योगपति की, उसको देश में प्रदेश में जो हमारी वित्तीय संस्थाएं हैं वो ऋण देने के लिए दौड़ दौड़ के आती हैं, हमारा ऋण ले लो, ऋण ले लो, ऋण ले लो। और जब इसकी तरफ ज्यादा लोग दौड़ते हैं तो लेने वाला अपनी शर्तों पर लेता है। हम कहते हैं हम ले लेंगे, लेकिन हमारा ब्याज की जो दर है वो साढ़े सात परसेंट रहेगी, सात पॉइंट सात परसेंट रहेगी, सात पॉइंट आठ परसेंट रहेगी। कहते हैं हाँ ठीक है, आप ले लो। लेकिन जिस प्रदेश की हालत ठीक नहीं होती वो कहते हैं हम आपको देने के लिए नहीं आएंगे। लेने वाला दौड़ के जाता है, जब वहां पहुंचता है वो कहते हैं भैया आपसे तो हम साढ़े दस परसेंट लेंगे।
फिलहाल Haryana Focus में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।